Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं Bihar का फेमस छठ पर्व का स्पेशल प्रसाद आटे और गुड़ का ठेकुआ बनाने की रेसिपी लाई हूँ। और ये देखिए बना भी है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही क्रंची। आज मैं इसे बनाने का परफेक्ट मेजरमेंट भी बताऊंगी और इसे एकदम पारंपरिक तरीके से बनाना बताऊंगी, जैसे कि छठ पर्व में सभी घरों में ये बनाया जाता है। इस पे जो डिज़ाइन बना है उसे सांचे से और बिना सांचे के दोनों तरीके से बनाना बताऊंगी। और तोड़ने के बाद ये देखिए कितना सॉफ्ट है। तो चलिए बिना देर किए हुए इसे बनाती हूँ। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे गुड़ का पाउडर ली हूँ। अगर आपके पास ये नहीं है तो गुड़ को ग्रेट करके लें। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, तो उसे ज़रूर से चेक कर लें। और अब इस गुड़ के पाउडर में हमें दूध डालना है। ट्रेडिशनली छठ के पर्व में गुड़ को दूध में ही फूलने के लिए रखा जाता है, पर आप चाहें तो इसे पानी में भी फुला सकते हैं। तो गुड़ को अच्छे से मिक्स कर दें, ढक दें, पंद्रह मिनट तक फूलने के लिए छोड़ दें। और तब तक थोड़ी तैयारी कर ली जाए। तो यहाँ पे मैं दो कप जितना गेहूं का आटा ली हूँ। ये वही आटा है जिससे रेगुलर हम लोग घर में रोटी बनाते हैं। वैसे छठ की पूजा का प्रसाद ट्रेडिशनल ठेकुआ थोड़ा मोटा पिसा हुआ आटे से बनता है, पर वो अवेलेबल नहीं है तो मैं इसी आटे से इसे बना रही हूँ। तो अब इसमें डेसिकेटेड नारियल डालें, थोड़ा सा कटा हुआ सूखा नारियल डालें। और हाँ, यहाँ पे मैं छोटे टुकड़े में कटा हुआ काजू डाली हूँ और सौंफ डाली हूँ। ठेकुआ में सौंफ का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो इसमें सौंफ ज़रूर डालें। सारे इंग्रेडिएंट्स को आटे में अच्छे से मिक्स कर लें और इसके बाद इसमें मोयन के लिए देसी घी डालें। तो पहले थोड़ा सा घी डालकर इसे अच्छे से मिक्स करें और उसके बाद बाइंड करके देखें। अगर ये अच्छे से बाइंड हो रहा है तो घी परफेक्ट है। ये देखिए ये अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा है, थोड़ा भुरभुरा है, तो इसमें थोड़ा सा घी और डालें और फिर से इसे अच्छे से मिक्स करें पूरे आटे में। ये देखिए इस तरह से। तो बर्तन को चारों तरफ घुमाते हुए इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद बाइंड करके देखें और ये देखिए अच्छे से बाइंड हो रहा है, ये तैयार हो गया है। तो अब जो गुड़ हमने फूलने दिया था उसे चेक कर लेना है। तो ये अच्छे से फूल कर तैयार हो गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसके बाद इसे छन्नी से छान कर हमें आटे में डालना है। तो एक बार में ज़्यादा बिल्कुल ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालें। छन्नी से छान कर डालने से गुड़ की जो भी इम्प्योरिटीज़ है वो आटे में नहीं आती है, तो इसे छन्नी से छान कर ही डालें। और ये देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके डालें और हाथों से इसे अच्छे से मिक्स करें। अच्छा ठेकुआ बनाने के लिए डो परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। तो ठेकुआ का जब भी आटा लगाएं तो थोड़ा ध्यान से लगाएं कि आटा हमें थोड़ा कड़ा बनाना है और हाँ, इसे मलमल कर हमें चिकना नहीं करना है। ये देखिए डो तैयार है, तो इसे ढक दें, दस मिनट तक रेस्ट होने के लिए छोड़ दें। और रेस्ट होने के बाद आटे को चेक कर लें। आपको आटा मिक्स करने पर थोड़ा टूटा टूटा दिखेगा, कोई बात नहीं है, ठेकुआ के लिए एकदम परफेक्ट आटा तैयार है। इसे छोटा सा टुकड़ा लेकर गोल करके देखें और ये देखिए ये परफेक्ट बन रहा है।
तो डो तैयार है। तो इसी तरह सारे आटे से छोटा छोटा डो बॉल तैयार कर लें। और हाँ, छठ के पर्व में कुछ लंबे साइज़ का भी ठेकुआ बनता है। तो ये देखिए, कुछ डो बॉल को मैं इस तरह से लंबा करके बनाऊंगी। तो बस इस तरह से 2 कप आटे से पूरे 20 ठेकुआ के लिए डो बॉल बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, तो अब सांचे से और बिना सांचे से दोनों तरीके से ठेकुआ बनाना बता रही हूँ। अगर आपके पास सांचा है तो उसमें थोड़ा सा इस तरह से घी लगा लें। इससे क्या होगा कि ठेकुआ इसमें चिपकेगा नहीं और इसका डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से आटे पे आएगा। तो लंबे साइज़ का या गोल साइज़ का जो भी बनाना है उसमें घी लगा लें। और उसके बाद गोल वाले डिज़ाइन के लिए डो बॉल को लें और हल्का सा हाथों के बीच में प्रेस करने के बाद डिज़ाइन पे रखें। और ये देखिए, इस तरह से ऊपर से प्रेस करें और हमने इसमें घी लगाया है तो ये बहुत ही आसानी से निकलने के बाद ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। तो इसी तरह लंबे वाले डिज़ाइन के लिए लंबा वाला डो बॉल लें और डिज़ाइन पे रख के हाथ से प्रेस करें और निकलने के बाद वो भी बहुत ही सुंदर दिख रहा है। ये देखिए, और ठेकुआ का थिकनेस भी देखिए, ये एकदम परफेक्ट है। इसी तरह दोनों सांचा वाला डिज़ाइन तैयार है। अब बिना सांचे की डिज़ाइन बताती हूँ। और इसके लिए लंबा वाला डो बॉल लें, पहले लंबे डो बॉल का डिज़ाइन बताती हूँ और उसे प्रेस करके परफेक्ट थिकनेस का करें, यानी कि इसे थोड़ा पतला कर लें। और इसके बाद अब डिज़ाइन बनाना है तो एक फोक या फिर स्पून ले लें और उससे सबसे पहले इस तरह से बीच में एक लाइन लगाएं और इसके बाद ये देखिए इस तरह से इस पर डिज़ाइन बनाएं जैसा कि वीडियो में दिख रहा है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर दें, मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और डिज़ाइन बनाने के बाद ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है। तो अब एक गोल वाले ठेकुआ का डिज़ाइन बताती हूँ। डो बॉल को इस तरह से फ्लैट कर लें और उसके बाद फोक या स्पून के पीछे वाले पार्ट से इस तरह से उस पर लाइन लगाएँ। ये देखिए वीडियो में जैसा दिख रहा है इस तरह से बनाएं। ये भी बहुत ही सुंदर दिखता है बनने के बाद भी। ये देखिए इस तरह से थोड़ा डार्क करें और ये तैयार है। तो इसी तरह से सारे को बनाकर तैयार कर लें। और सारे बनाने के बाद ये देखिए कुछ डिज़ाइन मैंने सांचे से बनाया है और कुछ को हाथों से बनाया है, जो बहुत ही आसान है और देखने में भी बहुत ही सुंदर है। तो अब इसे deep fry करने के लिए गैस की ओर चलें। तो ट्रेडिशनली तो ये ठेकुआ पूरा घी में बनता है, पर मैं यहाँ पे रिफाइंड में थोड़ा सा घी मिक्स कर रही हूँ। अब तेल हमें ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, तो डो बॉल डालने के बाद ये देखिए तेल कितना हल्का गर्म है, तो बस इतना ही गर्म चाहिए। फ्लेम को एकदम लो पे रख के एक एक करके अपने ठेकुआ को डालें। अपने कढ़ाई के हिसाब से ठेकुआ डालें और डालने के बाद लो फ्लेम पे इसे कम से कम डेढ़ से दो मिनट तक छोड़ दें, इसे बिल्कुल भी छूना नहीं है। और डेढ़ मिनट तक पकाने के बाद फ्लेम को हल्का सा तेज कर दें।
और उसके बाद इसे एक मिनट और पकने दें। और इसके बाद एक एक करके अपने ठेकुआ को इस तरह से पलट लें। पलटने के बाद एक मिनट तक मैं इसे पका ली हूँ। अब इसे निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए इसके क्रैक्स, ये ऊपर से क्रंची और अंदर से सॉफ्ट है और इसका मतलब है कि हमने मोयन एकदम परफेक्ट डाला है। तो इसी तरह से पलट पलट कर इसे अच्छे से गोल्डन करना है और अंदर तक पकाना है। तो छः से सात मिनट में एक बैच का ठेकुआ बनकर तैयार होगा। तो एक एक करके इसे इस तरह से जाली पर निकालें ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो इसी तरह से अपने ठेकुआ को अच्छे से गोल्डन करके निकाल लेना है। और ये देखिए मुंह में आ गया ना पानी इसे देखकर। तो आप इस टेस्टी रेसिपी को घर में बनाएं और आपकी रेसिपी कैसी बनी ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। तो अगर आपके घर में भी Chhath puja होता है तो इसे देखकर परफेक्ट माप से इसे बनाएं, बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो अब इसकी टेस्टिंग की बारी, तो एक को तोड़ कर दिखा रही हूँ। ये देखिए ये अंदर तक कितने अच्छे से पका हुआ है। तो आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें।